नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. Graphics card हम लोगों को ऑडियो का बारे में एक्चुअली हम लोगों को जानकारी जो है नॉर्मली सभी लोग जानते हैं ग्राफिक्स कार्ड किस लिए लगेगा। बेसिकली ग्राफिक्स कार्ड का फ़ायदा क्या है लेने का, लेके कोई फ़ायदा नहीं है तो ग्राफिक्स कार्ड छोड़ के ही हम लोग काम चला सकते हैं, मगर ग्राफिक्स कार्ड बहुत बड़ा फ़ायदा करता है, तो उसका किसका हिसाब से करता है और डुअल मॉनिटर सिस्टम आप लोग कैसे करोगे वो थोड़ा सा हम एक बार बोलेंगे। डुअल मॉनिटर मतलब एक मॉनिटर में आपका प्रोजेक्ट चलेगा, दूसरा मॉनिटर में आपका mixer रहेगा, इनपुट सेक्शन हो सकता है, इफेक्ट सेक्शन हो सकता है, कोई भी। डुअल का अभी तो 4 आउटपुट वाला ग्राफिक्स कार्ड भी निकल गया है, मतलब 4 मॉनिटर आउट कर सकते हो। तो देखना क्या पड़ेगा आप लोगों को, तो देखिए हम एक पिक्चर खुला है इधर, ये है ग्राफिक्स कार्ड। कोई भी ग्राफिक्स कार्ड आप लोग ले सकते हो, जस्ट हम जस्ट सर्च किया है आप लोगों को समझाने के लिए। तो देखिए इसका दो आउटपुट है, मतलब एक आउटपुट आपका फिजिकल जो ये होता है, जैसे कि आपका जो डेस्कटॉप है, डेस्कटॉप का साथ ये आउटपुट होगी, ये वाला, इसको VGA output बोलता है। और दूसरा वाला पड़ा हुआ है, इसमें आप लोग ब्लैंक एक मॉनिटर लगा सकते हो। जैसे कि हम एक अगर पेंट पे आके मतलब ड्रॉ करें तो ये हम लोगों का CPU है, ये हम लोगों को ग्राफिक्स कार्ड हम लोग लगाया है, इसमें दो आउटपुट हो सकता है, HDMI भी हो सकता है, DV output भी हो सकता है। तो इसका साथ हम लोगों का नॉर्मल जो मॉनिटर है ये लगा रहेगा, और इसमें इसका साथ दूसरा एक बड़ा वाला मॉनिटर हम लोग लगा सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आप लोगों को कोई अलग से सेटिंग करना नहीं पड़ेगा। नॉर्मली जो क्या करना पड़ता है, डुअल मॉनिटर लगाने से आप ऑटोमेटिक वो मॉनिटर में लाइट दिखने लग जाएगा। कैसे आप लोग ले जाओगे दूसरा मॉनिटर में। और ग्राफिक्स कार्ड के बारे में थोड़ा सा हम बोल दे रहे हैं, जो ग्राफिक्स कार्ड आप लोग लोगे, जैसे कि ये आपका मदरबोर्ड है और इसके अंदर रैम होता है, रैम का एक अलग से बास स्पीड होता है। जैसे कि आप लोग अगर फॉलो करें तो DDR4 जो रैम होता है, DDR4 जो रैम होता है अभी जो चल रहा है अभी, तो वो 3600 का बास स्पीड भी होता है, 3000 का भी होता है और 4000 का भी होता है। प्राइस थोड़ा सा वेरी करता है, तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा काम करेगा 4000, 3600 उससे कम होगा। मतलब जितना स्पीड आप लोग लगाओगे, बासिंग जितना सारा होगा तो वो थोड़ा कॉस्टली तो बन जाएगा। एक नंबर। दो नंबर पॉइंट क्या है, ये जो रैम में जो आप लोगों ने ग्राफिक्स कार्ड तो लगा दिया, ठीक है, DDR4 वाला ग्राफिक्स कार्ड लगा दिया, मगर अगर किसी भी कारण से इसका साथ कोई मिसमैच हो गया, जैसे कि आपका ग्राफिक्स कार्ड का अंदर जो रैम है वो रैम का बास स्पीड शायद 3000 ये देख के लेना पड़ेगा। ये 3000 है और ओरिजिनली जो रैम आपने लगाया है ये 4000 का, तो क्या होगा, ये 1000 थोड़ा सा इसका साथ क्रैश करेगा। मतलब क्रैश मतलब हो सकता है क्या, जो परफॉर्मेंस देना चाहिए वो परफॉर्मेंस ठीक से नहीं दे पा रहा है, ये भी हो सकता है। एक नंबर पॉइंट। दो नंबर पॉइंट क्या है, ग्राफिक्स कार्ड का साथ डायरेक्टली कनेक्शन CPU मतलब प्रोसेसर का डायरेक्ट कनेक्शन है। तो ग्राफिक्स कार्ड लगाने से क्या हो सकता है, हम लोगों का जो विंडो चल रहा है, जैसे कि हम लोग एक विंडो चला रहा है, विंडोज़ 10 चला रहा है, तो ये विंडोज़ 10 किधर से चल रहा है, जो हम लोगों को मदरबोर्ड है, ये मदरबोर्ड का जो रैम है, रैम से शेयर हो रहा है। इसमें विंडोज़ 10 चल रहा है, रैम से शेयर हो रहा है, एक नंबर। दो नंबर है आपका cubase 10 चल रहा है, नहीं तो Nuendo 4 चल रहा है, नहीं तो cubase 11 चल रहा है, नहीं तो cubase 11 चल रहा है, कुछ भी चल रहा है, वो भी रैम से शेयर कर रहा है, वो भी रैम से जा रहा है। मतलब आपका अगर 16 GB RAM होगा तो आपका इधर से ग्राफिक्स चलाने के लिए थोड़ा कुछ रैम चला गया, इधर 4 GB चला गया, जैसे कि विंडोज़ चला रहा है इसीलिए 4 GB तो बिजी हो गया, और बाकी पड़ा हुआ है 12 GB। 12 GB के अंदर cubase जो खोला है आपने तो वो भी 4 GB ले लिया। अगर cubase 10 होगा तो 4 GB के ऊपर भी ले सकते हैं। बाकी पड़ा हुआ है आपका पास 10 GB, 10 GB नहीं सॉरी 4 GB, अगर हम लोग दें 8 GB पड़ा हुआ है। अभी हम लोग कॉन्टैक्ट यूज़ कर रहे हैं, नहीं तो बड़ा बड़ा कोई VST use कर रहा है, ओमनीस्फीयर यूज़ कर रहा है, नेक्सस यूज़ कर रहा है, जो नेक्सस 3 यूज़ कर रहा है, बहुत बड़ा बड़ा VST contact लिया है, ये लिया है, वो लिया है, डुप्लीकेट कर दे रहा है। तो अगर टेक्निक में नहीं काम करोगे तो ये 8 GB RAM में आपका पॉसिबल नहीं है, कभी कभी हैंग कर जाएगा मशीन। क्या करना पड़ेगा, ये जो 8 GB RAM जो है इसको थोड़ा लोड बढ़ाने के लिए, मतलब इसका फैसिलिटीज़ ज़्यादा बढ़ाने के लिए हम लोग ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं। तो ग्राफिक्स कार्ड क्या करेगा, विंडोज़ पूरा चला देगा और आपका जो cubase खुलेगा वो भी चला देगा, दोनों हो गया। अभी पूरा बचा हुआ है आपका 16 GB RAM, पूरा VST में यूज़ कर सकते हो, इसमें कंप्यूटर उतना हैंग ज़्यादा नहीं होगा। मतलब अगर हम लोग कोई भी कॉन्टैक्ट के एक पियानो भी लोड करेंगे ना, तो छोटा छोटा फाइल जोड़ के लगभग 5 GB तक, नहीं तो मान लीजिए ओमनीस्फीयर का फाइल लोड किया है, ओमनीस्फीयर फाइल देखा है आपने, आप लोगों ने देखा है कितना GB load होता है एक फाइल का हिसाब से, 5 GB 4 GB तो लोड ही हो जाता है। मतलब ओमनीस्फीयर अकेला ही ले लेते हैं 5 GB। तो अगर 16 से आप लोग थोड़ा सा 5 GB जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, 11 GB पड़ा हुआ है, आप लोग बहुत अच्छा से कंप्यूटर को चला सकते हो। तो इसीलिए ग्राफिक्स कार्ड लेना ज़रूरी है। हमारा रिकमेंडेशन के हिसाब से 4 GB minimum लेना ज़रूरी है और DDR4 होना चाहिए। और इसका आप लोग ये भी ले सकते हो, जैसे कि HDMI connection वाला ले सकते हो, HDMI, क्योंकि HDMI में क्वालिटी अच्छा होगी। और दूसरा है अगर ज़्यादा लेना है तो 8 GB तक आप लोग जा सकते हो, 8 GB तक चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। मगर बस स्पीड जो हमने पहले बोला है वो थोड़ा लगभग उसका सेम होना चाहिए। अगर सेम होगा तो बहुत अच्छा काम करेगा, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा देगा। तो ये थोड़ा एक बार देख लीजिएगा। अभी लगाएंगे कैसे, अभी तो लगा दिया है, जैसे कि ये बड़ा वाला मॉनिटर हो गया, एक ग्राफिक्स कार्ड से गया है, एक चैनल से, जैसे कि ये PC express card लगाया है, इसमें एक दिया है और इसमें एक दिया है। अभी हम लोग cubase खोला है, cubase खोल के, ये cubase है, cubase खोल के सभी जितना सारा, जैसे कि एक ऑडियो ट्रैक में हम एक ऐड ट्रैक करते हैं, ये बटन को क्लिक करता है, तो सभी ट्रैक में अगर दूसरा मॉनिटर में आप लोग ड्रैग करोगे तो चला जाएगा, जैसे कि इसको चला ले जाओगे तो चला जाएगा। मगर उधर ले जाने का पहले आप लोगों को इधर राइट क्लिक करके ऑलवेज ऑन टॉप कर देना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा, ये तो चला तो जाएगा, फिर क्लिक करोगे तो वैनिश हो जाएगा, क्योंकि ऑलवेज ऑन टॉप है ही नहीं। इसीलिए ऑलवेज ऑन टॉप अगर करोगे तो बाहर में अगर क्लिक भी करोगे तो जाएगा नहीं, जाएगा नहीं। तो जिसको ले जाना है, जैसे कि हम लोग बाय डिफॉल्ट क्या करते हैं, mixer को दूसरा मशीन में लेकर चला जाता है, तो ये mixer को ले जाने का पहले इसको ऑलवेज ऑन टॉप करके इसको ड्रैग करके उधर ले जाओ, बहुत आसानी से काम कर सकते हो। उसके बाद हम डिवाइडेशन दिखा देंगे, जैसे कि एक में ऐसा आना चाहिए, दूसरा में ऐसा आना चाहिए, मतलब दो mixer हम लोग लेके जा सकते हैं, तीन mixer लेके जा सकते हैं। एक में हम लोग ओनली इनपुट देखेंगे, एक में हम लोग वेव को देखेंगे, एक में हम लोग effects को देखेंगे, एक में हम लोग ग्रुप को देखेंगे। बहुत सारा अलग अलग पैटर्न में हम लोग देख सकते हैं। तो ये मेन ग्राफिक्स कार्ड का होता है। और कुछ कुछ टाइम पर आप लोगों को ये भी करना पड़ता है, जैसे कि हमारा एनवीडिया का कंट्रोल पैनल जो है, हमारा सिंगल मॉनिटर लगा हुआ है, तो जो ग्राफिक्स कार्ड आप लोग लोगे तो उसका हिसाब से ग्राफिक्स कार्ड ये जो अभी ऑफ दिखा रहा है ना, drag the icon to match your display configuration, तो ये जो है आइकन दिखा रहा है, अभी हमारा मशीन में कोई ये नहीं है, दूसरा मॉनिटर लगा हुआ नहीं है, मगर हमारा डुअल मॉनिटर ग्राफिक्स कार्ड है। तो अभी डेल का चल रहा है, अभी ऊपर का चल रहा है, अभी ये नहीं चल रहा है। अगर जब हम लगाएंगे उसका साथ ऑटोमेटिकली ये एनेबल हो जाएगा, उसके बाद अप्लाई कर देंगे तो उसमें भी लाइट आना, मतलब उसमें भी आप cubase ले आ सकते हो, बहुत अच्छा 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 करके काम भी कर सकते हो, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। एकदम सिंपल सी बात है, ग्राफिक्स कार्ड लगाना है, PCI express लगाना है, मिनिमम 4 GB लगाना है, रैम को थोड़ा सा चेक करके लगाना है, क्योंकि क्या है जितना सिमिलर होगा उतना परफॉर्मेंस अच्छा होगा। तो आज का ट्यूटोरियल यही है। अगर कोई क्वेश्चन रहेगा जो स्क्रीन पे नंबर दिखा रहा है उसमें आप लोग थोड़ा मैसेज कर सकते हो। अगर वीडियो बनाएंगे व्हाट्सअप, पहले व्हाट्सअप करना पड़ेगा। अगर वीडियो आपके लिए हम बनाएंगे तो इसका हिसाब से आप लोगों को छोटा सा टोकन मनी देना पड़ेगा, तब हम वीडियो बनाएंगे और उसमें काम भी हो जाएगा। ये पक्का काम हो जाएगा। तो thank you दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूले और इसको शेयर भी कर दीजिए जैसे कि हमारा चैनल का सब्सक्राइबर थोड़ा सा बढ़े। Thank you.